आज चलिए बनाते हैं सुपर सॉफ्ट methi ka thepla, जिसे आप Travel में भी ले जा सकते हो और इतना सॉफ्ट है ना कि सुबह से शाम तक ये बिल्कुल ऐसा ही रहने वाला है। सो रेसिपी देख लेते हैं। दो कप हमें चाहिए बारीक कटी हुई methi. methi को अच्छे से वॉश करके कट कर लेना है। उसमें हम डालेंगे डेढ़ कप गेहूँ का आटा, नॉर्मल आटा लिया है मैंने। दो बड़े चम्मच भर के हम यहाँ पे लेंगे बेसन। आप बेसन को चाहे तो स्किप कर सकते हो। एक बड़ा चम्मच अदरक और हरी मिर्ची ग्रेट करके, साथ ही में एक चम्मच नमक या स्वाद के अनुसार नमक, वन फोर चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर चम्मच आमचूर पाउडर, वन फोर चम्मच से कम हमने ली है हल्दी पाउडर, एक चम्मच लेंगे लाल मिर्ची पाउडर, आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हो, वन फोर चम्मच कच्चा जीरा, वन फोर चम्मच गरम मसाला, एक बड़ा चम्मच सेसमे सीड्स लेंगे मतलब तिल, वन फोर चम्मच से कम काला नमक और थोड़ा सा हींग। सारी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे तेल या घी, जो आप डालना चाहे वो आप डाल सकते हो। इससे जो thepla एकदम सॉफ्ट बनता है। साथ ही में हम वन फोर्थ कप के करीब डाल देंगे फ्रेश दही। दही खट्टा नहीं लेना है, फ्रेश दही लेना है। दही को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। दही की वजह से ही ये काफ़ी सॉफ्ट बनता है, जो हमने दही और तेल घी जो भी आप डालना चाहे वो डालें ना, उसकी वजह से। अब सिर्फ दो चम्मच पानी लगेगा इसका आटा लगाने में और इसका आटा हम सॉफ्ट सा लगा के तैयार कर लेंगे। आपको एक बात ध्यान रखनी है थेपले का, जब भी आप आटे में कोई सब्जी मिला के आटा लगाओ ना तो उस आटे को रेस्ट नहीं देना चाहिए, वरना वो और ज़्यादा ढीला हो जाता है। तो हम हाथों हाथ ही इसके थेपले बनाएंगे। अब कई लोग एकदम ही पतले बनाते हैं, मैं रोटी भी थोड़ी सी मोटी बनाती हूँ तो मैं थो-, thepla थोड़ा सा पतला बना रही हूँ, पर एकदम पतला भी नहीं बना रही हूँ। आप मेरी लोइयाँ देख के आइडिया लगा सकते हो कि मेरे से ज़्यादा पतला बनता भी नहीं है। अब हमने लोई ले ली है और सूखा आटा लगाते हुए हम इसे बेल लेंगे। मैं पतला बेलने की कोशिश कर रही हूँ पर इससे ज़्यादा पतला मेरे से नहीं बेलता है। मेरे बेटे ने बोला मम्मा लोग इससे भी पतला बनाते हैं, पर मेरे से इससे पतला तो नहीं ही बेलेगा। मैंने अपनी तरफ से एकदम परफेक्ट दिया है कि जितना पतला हो सके बेल दिया है। आप इससे भी पतला चाहे तो बेल सकते हो। तो यहाँ पे थेपले मैंने सारे बना के एक के ऊपर एक रख के रख दिए हैं, क्योंकि इनको सिकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि बहुत पतले बनते हैं ना तो फटाफट से सिक जाते हैं। और मैं इन्हें घी लगा के सेक रही हूँ, आप चाहे तो तेल के साथ भी सेक सकते हो। अच्छे से दबाते हुए सेकना है ताकि ये इवनली सिक जाए। और इस तरीके से जब आप थेपले सेकते हो ना तो वो इवनली भी सिकते हैं, काफ़ी सॉफ्ट से भी बनते हैं और घी की वजह से इनका जो फ्लेवर है ना वो इन्हेंस हो जाता है, बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो इस तरीके से सारे थेपले मैंने सेक के तैयार कर लिए हैं। नॉर्मल पराठे में जितना टाइम लगता है रोटी में, उससे भी कम टाइम में ये सेक के तैयार हो जाते हैं और कितने सॉफ्ट बने हैं ये तो आपको देखने से ही आइडिया लग गया होगा। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना, फिर मुझे बताना आपको कैसी लगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में। Bye bye.